नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल प्रोग्राम Tarikh। इसमें हम आपको सुनाते हैं उस तारीख से जुड़े इंटरनेशनल किस्से। आज 19 फरवरी है और इस तारीख का ताल्लुक है एक ऐसे हादसे से जिसमें लड़ाई से थके हारे सैकड़ों सैनिक मगरमच्छों की भेंट चढ़ गए। 19 फरवरी 1945 को नर्क धरती पर उतर आया था। द्वितीय विश्व युद्ध छह साल चला, सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से लेके सितंबर 1945 तक। इस विश्व युद्ध में पूरी दुनिया दो धड़ों में बट गई। एक था एक्सिस धड़ा जिसकी अगुवाई कर रहे थे जर्मनी, जापान और इटली, और दूसरा था एलाइड धड़ा जिसमें मुख्य देश थे रूस, अमेरिका, यूके। लेकिन ऐसा नहीं था कि युद्ध के वास्ते किसी एक जगह पर ये दोनों सेनाएं इकट्ठा हुई दोनों तरफ की और फिर लड़ाई हुई। कई जगहों पे युद्ध बटा हुआ था और दुनिया का कोई भी कोना बाय एंड लार्ज ऐसा नहीं था जो इस युद्ध से अछूता हो। कहने का मतलब ये कि विश्व युद्ध कई छोटी बड़ी लड़ाइयों का एक कोलाज था जो दुनिया के अलग-अलग कोनों में लड़ी जा रही थी। ऐसी सैकड़ों लड़ाइयों में से एक थी रामरी द्वीप की लड़ाई, जो जैसा नाम से जाहिर है बर्मा के रामरी द्वीप पर लड़ी गई थी। बर्मा माने आज का म्यांमार। इसमें एक तरफ थी Imperial Japanese Army और दूसरी तरफ थी British Indian Army. 1945 के आते आते British Indian Army ने ऑपरेशन मेटाडोर लॉन्च किया, जिसका उद्देश्य बर्मा के एक छोटे से द्वीप रामरी को जापानियों से जीतकर उससे आगे की लड़ाई के वास्ते एक एयरबेस के रूप में इस्तेमाल करना था। इसी ऑपरेशन मेटाडोर के दौरान जापानी सेना की स्थिति आगे कुआं पीछे खाई वाली हो गई। रामरी द्वीप एक ट्रॉपिकल जगह थी, मतलब अलग-अलग तरह के जानवरों और जंगलों का इलाका। इसी इलाके में जापानी सेना की हजार जवानों की एक टुकड़ी बाकी फौज से बिछड़ गई। इन सैनिकों के पास अपने साथियों से जा मिलने का एक ही विकल्प था, एक बड़े गहरे दलदल को पार करना। दलदली जमीन, दलदल जो ढेरों जानलेवा मगरमच्छों का निवास था, यूं इसे पार करना एक तरह से असंभव था। लेकिन अगर जापानी सैनिक के दलदल पार नहीं करते तो पीछे से British Indian Army की एक टुकड़ी भी बहुत तेजी से इन्हें चेस कर रही थी। हालांकि तब ब्रिटिश सेना ने अलग थलग पड़ गए इन जापानी सैनिकों को आत्मसमर्पण का विकल्प दिया था, लेकिन आत्मसमर्पण करने के बजाय जापानी सेना ने 8 मील के mangrove से यात्रा करना बेहतर समझा। Mangrove एक प्रकार का उष्णकटिबंधीय जंगल होता है जिसकी कुछ जड़ें जमीन पर भी होती हैं। मगरमच्छों से भरे दलदल को पार करने वाली बात आपको अजीब लग सकती है, लेकिन ये जानिए कि जापानी सेना आत्मसमर्पण को लेके बहुत ज्यादा असहज थी। हर देश की सेना आत्मसमर्पण को लेके असहज होती है, इनका केस अलग था। जापान के सैनिक मौत तक लड़ने में विश्वास रखते थे, जीत न पाए तो आत्महत्या करने में विश्वास रखते थे, लेकिन दुश्मन के आगे हथियार डालना वो सोच भी नहीं सकते थे। एक तरह का इंडोक्ट्रिनेशन था। यही चीज रामरी से हजारों मील दूर आपको इवो जिमा की लड़ाई में भी दिखाई देती है, जहां जापानी सैनिकों ने अमेरिकी मरीन्स के सामने आत्मसमर्पण करने के बजाय मौत को चुना। बहुत समय तक के वहां के जो सुरंगें थीं उस पूरे आइलैंड के ऊपर, उसमें से जापानी सैनिक मिलते रहे जो आत्मसमर्पण करना नहीं चाहते थे, बड़े मुश्किल से उन्हें निकाला गया। खैर, इवो जिमा से वापस चलते हैं रामरी।
जिस दौरान जापानी सैनिक दलदल को पार कर रहे थे, उस दौरान ब्रिटिश सैनिकों ने ज़्यादा कुछ नहीं किया। वो दूर से ही स्थिति की निगरानी करने लगे। वो जानते थे कि जापानी सैनिकों को आगे किस चीज़ का सामना करना है। saltwater crocodile, मतलब खारे पानी के मगरमच्छ, जो दुनिया के सबसे बड़े सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स है। नर मगरमच्छ औसतन 17 फीट लंबा होता है और कुछ बड़े मगरमच्छ तो 23 फीट तक जा सकते हैं और एक टन वजनी हो सकते हैं। एक कार जितना भारी है, सोचिए। दलदल ही इनका प्राकृतिक आवास है और इनके इस प्राकृतिक घर में कोई भी इनकी गति, आकार, चपलता और ताकत का मुकाबला नहीं कर सकता है। मतलब एक तरह से जिस तरह बाघ होता है सबसे बड़ा प्रेडेटर जंगल में, वैसा दलदल का crocodile है, saltwater crocodile. लेकिन जापानी सैनिक इन मगरमच्छों का शिकार बनते उससे पहले ही कीचड़ और दलदल ने उनको डिहाइड्रेशन, बीमारियों और भुखमरी का शिकार बनाना शुरू कर दिया। जंगल में छुपे हुए मच्छर, मकड़ी, जहरीले सांप और बिच्छू पहले ही धीरे धीरे इन सैनिकों की जान लेने लगे लेने लगे, माफ कीजिए। फिर जब ये सैनिक धीरे धीरे दलदल में गहरे धंसते गए तो मगरमच्छों का प्रकोप शुरू हुआ। वो रात थी आज से ठीक छिहत्तर साल पहले की रात। आज से छिहत्तर मतलब 2021 में रिकॉर्डिंग हो रही है उस हिसाब से। प्रकृतिवादी ब्रूस स्टैनली राइट, जिन्होंने रामरी द्वीप की लड़ाई में हिस्सा लिया था, वो बताते हैं 19 फरवरी 1945 की वो रात काफ़ी डरावनी थी। युद्ध के कोलाहल और रक्त की गंध से सचेत हो चुके मगरमच्छ इस दलदल में अपना जमघट लगा चुके थे। इनकी सिर्फ आंखें ही आंखें दलदल के ऊपर थीं, जो अपने अगले भोजन का इंतजार कर रही थी। ये भूखे मगरमच्छ मृत, घायल और स्वस्थ सभी सैनिकों पर टूट पड़े। इससे पहले शायद ही कभी हमारी दुनिया में नर्क की झलक देखने को मिली हो। भोर में गिद्ध पहुंच गए, वो सब समेटने के वास्ते जिसे खारे पानी के मगरमच्छों ने छोड़ दिया था। Guinness book of world records ने अपने उन्नीस सौ सतासी और उन्नीस सौ अट्ठानवे वाले संस्करण में इसे इतिहास के सबसे बड़े मगरमच्छ के हमले के रूप में सूचीबद्ध किया है और इससे मरने वालों की संख्या 980 बताई है। हालांकि मरने वालों की संख्या कुछ सोर्सेस में ज़्यादा है, कुछ के हिसाब से कम है। Lieutenant general J F R Jacob, जी हाँ, ये बांग्लादेश लिबरेशन वॉर वाले जे एफ आर जैकब हैं। इन्होंने लड़ाई के दौरान अपने अनुभवों को याद करते हुए लिखा था, जापान के हजार से अधिक सैनिकों ने रिट्रीट करने यानी युद्ध में पीछे हटने के बजाय मगरमच्छों वाले mangrove दलदल को चुना। हम नावों में दुभाषियों के साथ उनके पास गए और लाउड स्पीकर में उन्हें बाहर आने के लिए कहा, एक भी नहीं माना। ये कल्पना करना मुश्किल नहीं है कि दलदल की शरण लेने वाले इन जापानियों के साथ क्या हुआ होगा। ब्रिटिश आर्मी ने जो बात निश्चित रूप से कही थी वो ये कि 20 जापानी सैनिक दलदल से जिंदा बाहर मिले और उन्हें पकड़ लिया गया। इन जापानी सैनिकों ने मगरमच्छों के बारे में बताया, लेकिन वास्तव में इन मगरमच्छों ने कितने लोगों को मारा ये अब भी बहस का मुद्दा बना हुआ है। कुछ नए इतिहासकार तो इस पूरे किस्से को urban legend मानते हैं या urban myth मानते हैं। मैकलीन फ्रैंक अपनी किताब दी बर्मा कैंपेन में लिखते हैं, बाकी बातें छोड़ भी दें तो भी एक जूलॉजिकल समस्या तो रह जाती है। मतलब अगर हजारों मगरमच्छ इस नरसंहार का हिस्सा थे तो फिर वो इन सारे लोगों के पहुंचने से पहले इस दलदल में कैसे जिंदा थे, इस घटना के बाद कैसे जिंदा रहे? एक mangrove दलदल का पारिस्थितिक तंत्र जहां काफ़ी कम स्तनपायी हों, वो इतने सारे सरीसृपों को पनपने का मौका नहीं दे सकता। साथ ही ये भी कोई नहीं जानता कि उस दलदल में कितने लोग मगरमच्छों का शिकार बने और कितने भूख, डिहाइड्रेशन और बीमारी का। लीजेंडरी मूवी रोशोमोन का डायलॉग है, कहानी इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, फर्क नहीं पड़ता कि वो सच है या झूठ। हालांकि तारीख के मामले में हमारा उद्देश्य हमेशा रहता है कि हम सिर्फ फैक्ट और फैक्चुअल स्टोरीज की बात करें, लेकिन फिर भी ये एक फैक्ट है कि अभी मगरमच्छों वाली स्टोरी में से भी कुछ, कुछ भी झूठा साबित नहीं हुआ है और जिन चीज़ों पे डाउट था भी उनको भी लेकर हमने काफ़ी पारदर्शी तरीके से आपको बताया है, वरना कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज का क्या देखेगा, अभी कोई फ्लैट वर्ल्ड वाला आके नीचे कमेंट कर देगा। आप भी करिएगा और बताइएगा कि तारीख में आप भविष्य में भूत की क्या चीज़ें देखना सुनना पसंद करेंगे। तब तक के लिए, जब तक आप कमेंट करके हमें बताते हैं, हम लेते हैं आपसे नमस्ते। दर्पण जी को शुक्रिया जिन्होंने इस एपिसोड को लिखा है, विभो जी को शुक्रिया जो पीछे इसे रिकॉर्ड कर रहे हैं कैमरे के, और आज विनीत है ना, विनीत का शुक्रिया जिन्होंने इस एपिसोड को एडिट किया है।